मज़ेदार Breakfast Recipe बनाने के लिए सबसे पहले ले लेंगे आटा और उसके अंदर दे देंगे नमक और रिफाइंड ऑयल। अच्छे से मिक्स करने के बाद एक डो बना लेंगे। कुछ उबला हुआ आलू लेके अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। इसके अंदर दे देंगे लंबाई में चॉप किया हुआ प्याज, धनिया पत्ता और चिली फ्लेक्स, चाट मसाला, नमक और गरम मसाला पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे साइड करके रख देंगे। इधर हमारा डो भी अच्छे से सेट हो गई है। अब इसे मीडियम साइज़ के लोई काट के रोटी जैसा बेल लेंगे और शेप हमें लंबा देना है। और पहले इसे अल्टी पल्टी करके बिना ऑयल का सेक लेना है। बस हल्का सा सेक के निकाल लेना है। अब ये सेकी हुई रोटी के ऊपर सॉस को स्प्रेड कर देंगे। अब इसका आधा हिस्सा में आलू वाला स्टफिंग अच्छे से लगा देंगे और इसके ऊपर दे देंगे मोज़रेला चीज़। दूसरा साइड को इसके ऊपर मोड़ देंगे। अब पैन में दे देंगे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। लो फ्लेम में गोल्डन ब्राउन कलर आने तक सेक लेंगे। परफेक्ट गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। ऐसे फ्राई करने से ये बहुत कुरकुरा भी होता है। तो लीजिए, हमारा चीज़ी tacos है बिल्कुल तैयार।